तो आज की इस वीडियो में आपको ऐसी तीन रेसिंग गेम्स बताने वाला हूँ जिना आप अपने Android डिवाइस या फिर iOS डिवाइस दोनों में से किसी में भी चला सकते हो एंड उन तीनों रेसिंग गेम्स के ग्राफिक्स आपको बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाएंगे मतलब मिल जाएंगे पूरे PCや फिर deployed के उन नाम जानना चाहते हो तो वीडियो को फ्री देखने को मिल जाएंगी, आप इससे mobile devices में चला सकते हो, गेम के graphics काफी अच्छे हैं, और गेम की जो controls है, वो भी काफी simple है, और of course आपको इस गेम में Nitro and Drifting टाइप के elements तो देखने को मिल ही जाएंगे, बट जूचीज़ आपको इस गेम में शायद पसंद ना आए, वो है इस गेम में होने वाली races की length, जो की थोड़ी सी छोटी है, बट स्टिल आपको इस गेम को खेलने में काफी ज़्यादा मज़ा आएगा, और जातेक मैं बात करूँ इस गेम के size की, इस गेम का size वही 1.35 GB के असपास होने वाला है, और यह गेम online है, तो अब बिना किसी time waste के चलते हैं इस लिस्ट के next game की तरफ, जिसका नाम है Asphalt 9, तो Asphalt series एक ऐसी series है, जो की काफी लंबे time से हम mobile gamers के लिए एक अन्सोन quality racing games provide करती आ रही है, and Asphalt 9 भी उनी games में से एक है, या फिर कहूँ इस franchise की latest installment है, and as compared to previous installments, Asphalt 9 के जो graphics and visuals है, वो काफी ज़्यादा improved है, and of course आपको इस game में वही arcade element तो देखने को मिल ही जाएगा, and as compared to Asphalt 8, इस game का जो gameplay है, वो काफी ज़्यादा smooth है, और इनी सब चीजों के साथ साथ आपको इस game में 167 customizable cars भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि Porsche, Dodge, Saverlet, BMW, Lamborghini, और भी काफी सारी cars आपको इस game में देखने को मिल जाती है, और ये game आपको provide करती गया है, online multiplayer and single player campaign mode, और उसी के साथ साथ time to time इस game में 9-9 events भी आते रहेंगे, जिनमें आपको participate करना है, और अगर आप उन events को जीच जाते हो, तो आपको बहुत सारी rewards भी देखने को मिल जाएंगे, और इस game का size आपको 2.5 GB के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा, और ये game online है, मुझे इस game को देखकर ऐसा लगता है, जैसे किसी ने mobile पर RTX का support लगा दिया हो, मतलब ये game उन गिनी चुनी mobile games में से एक है, जिन्होंने Unreal Engine 4 का काफ़ी ज्यादा अच्छी तरह यूज़ करा है, और इस game में आपको drive करने के लिए बहुत सारे cars, and play करने के लिए बहुत सारे modes देखने को मिल जाएंगे, और इस game को netis ने बनाया है, तो इसलिए हैर ये game आपको play store में तो देखने को नहीं मिलेगी, बट अगर आप इस game को खेलना चाहते हो, तो आप इस game को किसी third party website से download कर सकते हो, and जहां तक मैं बात करूँ इस game के size की, तो इस game का size 3.7 GB है, and ये game offline and online दोनों remote provide करेगी, so yes guys, ये थी आज की वीडियो, मैं आपको top 3 high graphics racing games for android devices बता चुका हूँ, and I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी, जूनों आपको भीडियो जए होगी, प्यूनों के दो एंगे, जूनोंॉ